हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? आई थिंक आप लोग ठीक हो गए। तो दोस्तों आज मैं आपके सामने यहाँ पर बहुत ही इंफॉर्मेटिव एक वीडियो लेके आया हूँ, एक टॉपिक लेके आया हूँ। और ये जो हमारा टॉपिक है ये है age limit for CSIR NET examination. तो यहाँ पर आज हम बात करेंगे कि क्या-क्या एज लिमिट है इस एग्ज़ाम्स को देने के लिए, ठीक है। क्योंकि हम अक्सर इस डाउट में रहते हैं कि यार जेआरएफ के लिए एज लिमिट क्या है, नेट के लिए क्या है, लेक्चरशिप के लिए क्या है, ये सब चीज़ें हमारे दिमाग में चलती रहती हैं। तो आज इसी के ऊपर मैं यहाँ पे वीडियो लेके आया हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि CSIR NET JRF age limit, ठीक है। तो ये क्या है, the age limit for the CSIR NET JRF junior research fellowship, ठीक है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जेआरएफ की, वो कितनी है, 28 ईयर, ठीक है। तो 28 ईयर यहाँ पे आपकी जेआरएफ की एज लिमिट रखी गई है, ठीक है। और साथ साथ में यहाँ पर, और ये जो एज लिमिट है ना, ये आपकी जनरल कैटेगरी के लिए है, ठीक है। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो यहाँ पर अगर आप जेआरएफ का एग्जाम देना चाहते हो तो आपकी जो एज लिमिट है वो 28 ईयर होनी है, ठीक है। मतलब इससे ज़्यादा के आप अप्लाई नहीं कर सकते। वहीं पर आपको अब यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन मिल जाता है कैटेगरी वाइज, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, however there are age relaxation for the candidates belonging to a certain category such as SC, ST, PWD, women's and transgender etc, ठीक है। अगर आप यहाँ पे SC, ST category से बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पे कुछ एज के अंदर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आप PW से हो, है ना, यानी कि अगर आप थोड़े से फिजिकल हैंडीकैप हो तो आपको मिल जाएगा। फिर उसके बाद है वुमेन, अगर आप यहाँ पे जनरल कैटेगरी से भी हो और साथ में अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट हो तो भी आपको एज का रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। और अगर आप ट्रांसजेंडर्ड हो तो भी आपको यहाँ पे एज का रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि जो 28 ईयर है वो जनरल कैटेगरी में जो भी हमारे मेल स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो बॉयज़ हैं, उनकी जो एज लिमिट है वो है आपकी 28, ठीक है। वहीं पर अगर मैं बात करता हूं SC, ST, PWD और यहाँ पे आपके वुमेन्स हो गई, यानी कि फीमेल कैंडिडेट्स हो गई या ट्रांसजेंडर हो गए, उन सब के लिए जो एज लिमिट है वो कितनी है, 33, यानी कि यहाँ पर आपको 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलता, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो ये तो बात कर रहे हैं हम किसकी, जेआरएफ की। वहीं पर अगर मैं बात करता हूं नेट एग्जाम की, ठीक है, जो हमारा लेक्चरशिप का एग्जाम होता है उसमें कोई भी अपर एज नहीं है, ठीक है। मतलब आप कितने भी पुराने हों, ठीक है, तो आप इस एग्जाम्स को दे सकते हो। चाहे आपकी एज यहाँ पे 28 क्रॉस कर गई हो, 30 क्रॉस कर गई हो, 35 क्रॉस कर गई हो, 40 क्रॉस कर गई हो, 50 क्रॉस कर गई हो, ठीक है, आप नेट लेक्चरशिप का फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जो आपको जेआरएफ मिलेगा वो मिलेगा 28 पे ही, ठीक है। तो जेआरएफ की एज लिमिट फिक्स है, लेकिन नेट की कोई एज लिमिट फिक्स नहीं है, ठीक है। तो ये हो गई है बात, तो यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। इसके बाद आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है CSIR NET age limit varies depending on the category, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो जेआरएफ के लिए जो हमारी अपर एज है जेआरएफ के लिए वो कितनी है, 28, ठीक है। वहीं पर अब सपोज करो कुछ कैटेगरीज हैं, उनके लिए हम बात करते हैं, जैसे शेड्यूल कास्ट एससी है ना, शेड्यूल ट्राइब एसटी, इनके लिए आपको 5 साल का रिलैक्सेशन मिला है, यानी कि 33 एज तक ये फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद है पर्सन विथ डिसेबिलिटी, ठीक है। अब मान लीजिए जो पीडब्ल्यू वाले हैं, ठीक है, उनके लिए जो एक्स रिलैक्सेशन है वो कितना है, 10 साल का, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट के लिए 5 साल का है, ठीक है, और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए हमारा 3 साल का है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है there is no upper upper age limit for the lectureship and assistant professor. तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे टेबल में भी इसको आपको दिखाया हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि जो एससी है वो 5 है, एसटी के लिए 5 है, ट्रांसजेंडर के लिए 5 है, पीडब्ल्यू के लिए थोड़ा सा मेरे को लगता है कि कंफर्म करना पड़ेगा एक बार, ठीक है, कि क्या है, लेकिन फिर भी इसके लिए हम 5 के चलते हैं कि 5 ही है। फिर फीमेल कैंडिडेट के लिए 5 है और ओबीसी के लिए हमारा 3 साल का रिलैक्सेशन है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आई थिंक आपको ये क्लियर कट यहाँ पर हो गया होगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर जो ये एज लिमिट है, ठीक है, ये तो पेपर के हिसाब से है, लेकिन आपकी खुद की तो एक एज है ना, कब तक आप इस एग्जाम्स को देते रहोगे। मैं तो ये कह रहा हूँ जितना जल्दी हो सके इस एग्जाम्स को क्लियर कर लो, ठीक है, क्योंकि आपको अपने आने वाले सभी काम एक सही एज में करने होते हैं। कब तक आप इस एग्जाम्स की प्रिपरेशंस करते रहोगे, एक अटैम्प्ट, दो अटैम्प्ट, तीन अटैम्प्ट, चार अटैम्प्ट, पांच अटैम्प्ट, कितने अटैम्प्ट ही आप लोग यहाँ पे दोगे। तो एक बार लग के इस एग्जाम्स की तैयारी कर लो। ये मत सोचो कि आपको 5 साल का रिलैक्सेशन मिला है अगर कोई कैटेगरीज वाइज है, ठीक है, तो क्योंकि देखो आपकी तो एक एज है ना, ये तो गवर्नमेंट की तरफ से है कि भाई आप इस पेपर दे सकते हो। लेकिन आप मेरे को बताओ, अगर आप 28 की एज में इस पेपर को क्लियर करोगे, फिर आप पीएचडी करने जाओगे तो 5 साल फिर वहां पे दोगे। उसी तरीके से अगर कोई कैटेगरी में है लोग हैं, ठीक है, उनको लग रहा है कि 33 तक मैं इस पेपर को दे सकता हूं, तो मान लीजिए अगर 33 में आपने अपना जेआरएफ निकाल भी लिया, फिर आप पीएचडी करने जाओगे तो उसके बाद फिर उसमें 5 साल ऐड कर दिए, यानी कि 40 साल के हो जाओगे तुम। तो इससे अच्छा है कि भाई अभी कर लो, क्योंकि आपकी खुद की एक एज है और उस एज में रहते हुए आपको अपने सारे काम करने हैं, ठीक है। सही टाइम पे शादी होगी, सही टाइम पे फैमिली बनेगी, फिर और भी काम आपको अपनी लाइफ में करने होते हैं। तो भाई लाइफ स्पैन जो है वो सत्तर साल या साठ साल का होता है, उसमें से अगर आप चालीस साल इसी चीज़ों में निकाल दोगे तो फिर कैसे चलेगा। तो मेरी राय बिल्कुल सीधी सीधी है कि भाई साहब आप लोग, ठीक है, बट एक एज के अंदर इस एग्जाम्स को क्लियर कर लीजिए, ठीक है। ये मत सोचिए कि भाई जेआरएफ के लिए 28 है और किसी कैटेगरीज के अंदर 33 है। आपको ये मान के चलना है कि आपकी ज़िंदगी का एक एक साल कीमती है और पूरी की पूरी कोशिश कीजिए कि आप कम से कम अटैम्प्ट में, एक दो अटैम्प्ट में ही इस पेपर को क्वालिफाई कर लीजिए, ठीक है। तो मेरी तरफ से आप सभी लोगों को बेस्ट विशेज हैं कि मैं चाहता हूं कि आप जल्दी से जल्दी इस एग्जाम्स को क्वालिफाई करें और अपने लाइफ में एक अच्छा मुकाम हासिल करें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।